प्यारे साथियों नमस्कार। और आज के इस वीडियो के माध्यम से एक ऐसे टॉपिक पर हम डिस्कस करने वाले हैं जो लाखों बच्चों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एक प्रश्न का विषय है कि सर परीक्षा देने के बावजूद भी हमारा SELECTION क्यों नहीं हो पाता है, क्या कमी है हमारे अंदर, कौन सा ऐसा टॉपिक है जो हम करके नहीं जाते, कौन सी ऐसी तैयारी है जो हम करके नहीं जाते हैं जिस कारण से हमारा SELECTION नहीं हो पाता है। कभी पीटी में ही छट जाते हैं, कभी पीटी तक पहुंचते हैं तो फाइनल रिजल्ट नहीं हो पाता है, कभी इंटरव्यू नहीं हो पाता, कभी मेडिकल नहीं होता, कभी अपने आप को हम मोटिवेट नहीं रख पाते। सर ऐसा इस तरह के वीडियो का इंतजार लाखों बच्चों का था। कुछ बच्चों ने मुझे मेल और एसएमएस के थ्रू भी कहा कि सर एक मोटिवेशनल वीडियो बनाइए जिससे, जिसके माध्यम से हम अपने SELECTION के ऊपर मोहर लगा सके, हमारा SELECTION क्यों नहीं होता। सर अच्छी तैयारी है, ठीक ठाक पढ़ रहे हैं, प्रतिदिन छह घंटा आठ घंटा पांच घंटा पढ़ते हैं, फिर भी कोई भी रिजल्ट होता ही नहीं। जितनी भी सारी वैकेंसी आती है हम फॉर्म डालते हैं लेकिन हमारा रिजल्ट नहीं होता है। क्यों? दस बड़ी गलती आज हम आपको बताने वाले हैं और यकीनन दस में सात आठ गलती तो आप पक्का करते हैं और यही रीजन है कि आपका रिजल्ट नहीं हो पाता है। रेलवे में भी नहीं हो पाता है, ना तो डिफेंस, ना तो आ, कई बैंकिंग, एसएससी, हर एक तरह के बच्चे जो है एसएमएस कर रहे हैं। तो ये, ये सवाल जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ये जो टॉपिक आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ये समस्या किसी एक दो चार बच्चों के साथ नहीं, ऐसी समस्या लाखों बच्चों के साथ है। और ये यूट्यूब पे पहली वीडियो है जो एक बहुत ही शानदार तरीके से हम आपका, आपके लिए लेकर आए। लाइक और शेयर जरूर करिएगा ताकि इस तरह की मोटिवेशनल वीडियो कभी-कभी बीच-बीच में हम आपके लिए हमेशा लेकर आए। सवाल, एक बहुत बड़ा प्रश्न कि परीक्षा देने पर भाई आपका SELECTION क्यों नहीं हो पाता है, क्यों आप वहां तक नहीं जा पाते हो, जबकि आप खुद कह रहे हो कि हम पांच घंटा पढ़ रहे, छह घंटा पढ़ रहे, चार घंटा पढ़ रहे, रोज कोचिंग जाते, रोज आते, रोज जाते, रोज आते, लेकिन फाइनल रिजल्ट क्यों नहीं होता है। ये इसके लिए हमने आपको रखा है कि दस बड़ी गलती। कहीं सर गलती भी हम कर रहे हैं, आपके मन में विचार चल रहा हो सर नहीं गलती क्या, ठीक ठाक तो पढ़ रहे हैं, हाँ जो सर पढ़ाते हैं वो पढ़ के जाते हैं, अच्छा खासा मेहनत भी कर रहे हैं, लेकिन वो गलती आप करते हैं और वही गलती है जो आपके रिजल्ट को रोक कर रखा है। इस वीडियो को अगर आप अंत तक देखिएगा, क्योंकि आठवीं, नौवीं और दसवीं जो गलती है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो साधारणतः बच्चे करते ही करते हैं। और अगर इन दस गलतियों को सुधार लिया जाए तो यकीन मानिए कि अगला जब आप एग्जाम देने जाओगे ना तो आपका SELECTION होकर रहेगा, ये मेरा वादा रहा। चलिए शुरू करते हैं। अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिएगा ताकि ऐसी वीडियो एक और बना सके हम आपके लिए। सबसे पहली गलती जो साधारणतः बच्चे करते हैं, कहिएगा कि सर करते हैं कि नहीं, यस या नो में जवाब दीजिएगा। हमने लिखा पहली गलती, एक परीक्षा पर अपना फोकस नहीं करना। देखिए स्टूडेंट करते क्या है, रेलवे का फॉर्म आया तो रेलवे की फॉर्म वैकेंसी आया तो रेलवे का फॉर्म डाल दिए, एसएससी का आया तो एसएससी डाल दिए, एमटीएस आया तो एमटीएस डाल दिए, ठीक है, डिफेंस का आया तो डिफेंस डाल दिए, जीडी आया तो जीडी डाल दिए। मतलब वो एक नाव पे रहकर सब तरफ पैर फैला रहे हैं। अब आपको तो पता ही है कि भाई सबका सिलेबस सेम तो नहीं है। रेलवे में इंग्लिश नहीं पूछता है, एसएससी में इंग्लिश पूछता है, बैंकिंग में आपको जीएस नहीं पूछता है, करंट और नॉर्मली जो है जी जनरल अवेयरनेस वगैरह पूछा जाता है। तो समस्या ये है ना कि आप जो है, जो सबसे बड़ी गलती वो आप करते हैं, एकदम झूठ मत बोलिएगा, सब फॉर्म डालते हैं ना आप, रेलवे का आता है तो रेलवे का भी गिरा देते हैं। हम ये नहीं करें कि नहीं गिराए, पर हमारी बात ध्यान से सुनिए कि आप सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि रेलवे का आया तो सर छह महीना ग्रुप डी, एनटीपीसी, एएलपी टेक्नीशियन का कर लिए, फिर एसएससी का आया तो एमटीएस वाले में भी घुस गए, सीएचएसएल वाले में घुस गए, सीजीएल वाले में घुस गए, ठीक है, बिहार पुलिस आया या कोई भी पुलिस आया, स्टेट पुलिस आया, पुलिस वाले में भी, डिफेंस में जीडी का फॉर्म आया, जीडी भी डाल दिए, पटवारी आया, पटवारी भी डाल दिए। तो ये एक समस्या है। बैंकिंग का फॉर्म आया तो वो भी डाल दिए। तो सबसे बड़ी गलती जो आपके हित के लिए कि एक परीक्षा पर अपना फोकस नहीं कर, ठीक है, एक परीक्षा पर अपना फोकस नहीं करना, मतलब आप सब जगह दिमाग लगा रहे हैं। तो अब बताइए सबका सिलेबस अलग है, तो वैसे में रिजल्ट का जो टॉर्चर है, रिजल्ट जो है वो आपका कमेगा, मतलब आपका जो फोकस है। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ ग्रुप डी का ही फॉर्म डालो, सिर्फ सीजीएल का ही फॉर्म डालो, लेकिन एक कैटेगरी चूज करो कि भाई हमें रेलवे में जाना है, हमें एसएससी में जाना है, हमें डिफेंस में जाना है या हमें बैंकिंग सेक्टर में जाना है, ठीक है, ये आप कम से कम चूज करो। अगर आपको रेलवे में जाना है तो सिर्फ रेलवे के ही फॉर्म डालो, क्योंकि रेलवे में इंग्लिश नहीं पूछा जाता। अगर आपको एसएससी में जाना है तो सिर्फ एसएससी के ही फॉर्म डालो, चाहे वो एमटीएस हो, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, सिर्फ एसएससी। इसके अलावा रेलवे की वैकेंसी पर ध्यान मत दो, ठीक है। आपको भी पता है कि सर एसएससी जो है वो केंद्र लेवल का वैकेंसी होता है, रेलवे भी केंद्र लेवल का है, तो आपको यहाँ पर वैकेंसी भरपूर मात्रा में दिखेगा हर साल। इस बार भी आपको पता है सीजीएल, एमटीएस, हर हर तरह की वैकेंसी पिछले साल ग्रुप डी का आया है। तो आपको कैटेगरी वाइज अगर जिस स्टूडेंट को बैंकिंग की तैयारी करनी है वो रेलवे का फॉर्म डालेगा, ना तो बैंकिंग होगा ना तो रेलवे होगा। तो मैं राहुल सर एक बहुत ही अच्छे ढंग से मोटिवेट कर रहा हूं। मैं आपको मैथ और रीजनिंग भी पढ़ाता हूं अपने चैनल पे, देख, देख लीजिएगा खोल के, ठीक है। तो एक परीक्षा पर अपना फोकस नहीं रखना, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहां कि सर वन टाइम, ठीक है, वन टाइम।
वन क्या लिख दें हम लोग, वन एग्जाम या वन कैटेगरी कहिए, जो भी कह सकते हैं हम लोग। मतलब एक बार में अपना फोकस एक जगह रखें। देखो इससे क्या हो, जैसे हमें रेलवे करना है तो हम इंग्लिश को नहीं छुएंगे, मैथ रीजनिंग जीके जीएस को एकदम तोड़ के रख देंगे, मरोड़ के रख देंगे। अगर आप रेलवे पढ़ते पढ़ते अगर आप एसएससी में जाओगे तो सिंपल सी बात है कि इंग्लिश आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। जब इंग्लिश पढ़ोगे तो फिर उस लेवल का करंट अफेयर्स भी पढ़ना, तो आपका माइंड जो है ना डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, बट जाएगा और आप परीक्षा में सफल नहीं होगे, ना तो घर के रहोगे ना घाट के, ऐसा कहावत आपने सुना होगा। तो मैं आपको एक छोटा सा प्यारा सा एडवाइस दूंगा। पहली गलती कि पहले एक सेक्शन चूज करें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ग्रुप डी का करें, मतलब एक सेक्शन, जैसे रेलवे तो सिर्फ रेलवे, एसएससी तो सिर्फ एसएससी, डिफेंस तो सिर्फ डिफेंस के ही फॉर्म डालो, और बैंकिंग तो सिर्फ बैंकिंग। अब बैंकिंग में जितने फॉर्म आए सब डालो, क्योंकि भाई सबका सिलेबस सेम टू सेम, बस लेवल बढ़ेगा। जैसे एमटीएस, सीएचएसएल और सीजीएल तीनों का लगभग सिलेबस सेम होता है, बस लेवल बड़ा होता है। Railway, group D, NTPC, technician, ALP, syllabus लगभग लगभग सेम होता है, बस लेवल धीरे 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 जिस हिसाब से एग्जाम रहेगा उस हिसाब से लेवल बढ़ेगा। तो हमने आपको सबसे पहले ये एडवाइस किया कि एक बार में एक कैटेगरी का चयन करिए, आपका रिजल्ट पक्का होगा। ये पहली गलती। अभी तो ऐसी ऐसी दस गलतियां हम आपको बताने वाले हैं। आइए दूसरी गलती, सिलेबस पर फोकस करके नहीं पढ़ना। अब मैथ रीजनिंग जा रहे हैं तो जा रहे हैं, पहले ये भी तो देखो भाई कि अगर आप रेलवे का फॉर्म डाले हैं तो मैथ रीजनिंग के अलावा जीके जीएस भी पढ़ना होता है, थोड़ा बहुत करंट अफेयर्स भी पढ़ना होता है, साइंस भी पढ़ना होता है। तो मैथ रीजनिंग जा रहे हैं तो जा रहे हैं, मैथ में पच्चीस में पच्चीस, रीजनिंग में पच्चीस पच्चीस, और जीके जीएस और साइंस पर ध्यान नहीं दिया, कहाँ से रिजल्ट होगा? तो सबसे बड़ा सवाल है कि दूसरी गलती आप क्या करते हैं कि आप जिस कैटेगरी में जाओ, रेलवे तो रेलवे, एसएससी तो एसएससी, डिफेंस तो डिफेंस, जो आपको सही लगे चूज चूज करो आपकी कौन सा आपके लिए बेस्ट है, किस कैटेगरी के लेवल तक आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं और आपके लिए कौन सा बेस्ट है। ये मैं नहीं सेलेक्ट करके दे रहा हूं कि आप रेलवे जाओ, बिल्कुल नहीं, वो आप सेलेक्ट करो। लेकिन इतना याद रखना सिलेबस। अब जिस स्टूडेंट को जिस, जैसे मान लीजिए कि आप एसएससी कैटेगरी में गए, अब आपको एसएससी कैटेगरी में पता ही नहीं है कि sir math, reasoning, GK GS के साथ साथ इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस भी पूछा जाता है। जब आपको सिलेबस ही नहीं पता है तो फिर आप कैसे उसको क्रैक करेंगे? सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अब जैसे जिस कैटेगरी में जाओ पहले उसके सिलेबस पर मंथन करो कि हमें पढ़ना क्या है, हम फालतू चीज तो नहीं पढ़ रहे। पता चला कि हम रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और हम एक इंग्लिश का बैच पकड़े हुए हैं, ठीक है, साइनो इंटो कर रहे हैं, क्या फायदा, क्या फायदा? पता चला कि हम रेलवे का बैच धरे हुए हैं और हम पढ़ रहे हैं एडवांस मैथ। एडवांस बहुत कम पूछा जाता है रेलवे, पूछा जाता है बहुत ही नॉर्मल लेवल तक का, मतलब हाई लेवल का नहीं, पूरा एकदम two D geometry, three D geometry रटे हुए हैं तो रिजल्ट होगा ना। तो भाई अपने अपने सिलेबस पर फोकस करें कि सर हमें पढ़ना क्या है, ठीक है। कैटेगरी वाइज अलग अलग सिलेबस होता है। तो दूसरी गलती जिस पर हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं, जहां हमारे दोस्त सब जा रहे हैं वही वही पीछे पीछे जा रहे हैं साइकिल लेकर, भीड़ देख रहे हैं, मजा आ रहा है, इंटरेस्ट आ रहा है।
ठीक है। तो वो हाल हो जाएगा, आओ सनम जाओ सनम, बस कोई फायदा नहीं। एक तो आपको पता है कि नौकरी पाना समझो स्वर्ग में, मतलब भगवान से मिलने के बराबर होता है, तो फिर इस चीज को फोकस करें, ठीक है। पढ़े तो पूरा पढ़े, वरना बिल्कुल ना पढ़े, वरना रिजल्ट ऐसे ही माँ बाप का नाम रोशन नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है। माँ बाप ने भी आपसे बहुत उम्मीदें लगा रखी है कि बेटा हमारा, बेटी हमारी पढ़कर बहुत बड़े लेवल तक जाएगी। पता चला बेटी जो है भाई आ, सिलेबस कुछ और है, पढ़ कुछ और रही है, जा रही है कुछ और, कह रही है सर सीजीएल का तैयारी करेंगे और कंप्यूटर क्लास जा रही है, वहाँ पे पेंट बना रही है, एमएस वर्ड एमएस ऑफिस सीख रही है। हाँ, पता चला कि कोई कह रहा है सर हम सीएचएसएल का पेपर देंगे, सीएचएसएल की तैयारी करेंगे, और उसको हिंदी इंग्लिश टाइपिंग आती नहीं है, ठीक है। कोई कह रहा है सर हम ALP ALP technician, ALP loco pilot बनेंगे, पता चला कि उसने अपने आंख को चेक करवाया नहीं, उनका मेडिकल नॉर्मल है, अच्छा नहीं है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष वो आपने पढ़ा है ना, आंख में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होगी एएलपी नहीं हो पाएगा। तो ये सब चीज आप देख नहीं पड़ रहे, तो चीजों को समझो, सिलेबस पर फोकस करो। आइए तीसरी सबसे बड़ी गलती जो स्टूडेंट करते हैं, सारे टॉपिक को एक साथ लेकर नहीं चलना। मतलब जैसे कोई बच्चा मान लो कि रेलवे की तैयारी कर रहा है, तो math, reasoning, GK, GS, current और साइंस, ये नॉर्मली पढ़ना होता है सबको, एम आई राइट। अब क्या हुआ कि सर हमने मैथ की कोचिंग लगा ली, राहुल सर से मैथ पढ़ लिया, आई मीन मेरे से, रीजनिंग भी आपने मेरे से पढ़ लिया। आप ये भी तो देखो कि 25-25 ही तो मैथ रहेंगे और रीजनिंग 50, बाकी 50 कहाँ से आएंगे? तो सर जीके जीएस और साइंस से ही तो आएंगे, GK GS, science, current affair सब इंक्लूड रहेगा। तो पता चला कि यहाँ 50 में 48 और यहाँ 50 में 10, रिजल्ट होगा नहीं। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं ना, मैथ रीजनिंग की क्लासेस लगवा लेते हैं, जीके जीएस को इग्नोर कर देते हैं। अब भले आप इसमें 50 में 50 ले आओ, रिजल्ट होगा, दैट्स नॉट पॉसिबल. यानी आपको जो है सारे टॉपिक को एक साथ लेकर नहीं चलना, ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। यानी आपको जो है, अगर आप चाहते हैं कि सर हमारा एक सरकारी नौकरी हो, हम एक अच्छे पद पर जाए, तो किसी एक टॉपिक को पढ़ने से आपका रिजल्ट पॉसिबल नहीं है, आप पास नहीं होगे। अगर आप चाहते हो कि हम एक बेहतर रिजल्ट करें तो आपको थोड़ा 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 सबको ध्यान देना पड़ेगा। और हाँ, जो टॉपिक आपका कमजोर है उस पर ज्यादा ध्यान देना, क्योंकि जो अच्छा है वो तो अच्छा ही है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ ध्यान दीजिए कि आपको जो है ऑल टॉपिक्स के ऊपर जो है वो पूरा पूरा फोकस करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं। यही बात हमने ती, तीसरे तीसरी गलती में लिखा है कि सारे टॉपिक को एक साथ लेकर नहीं चलना, ये यही गलती है ना। अब सोचो मैथ रीजनिंग आपको आ रहा है, पचास में पचास बना रहे हो, पच्चीस मैथ पच्चीस रीजनिंग, <clears throat> पता चला जीके जीएस एक भी नहीं बन रहा है, पचास में दस बन रहा है, पंद्रह बन रहा है, तो पचास दस साठ में रिजल्ट होगा ऑब्वियसली नहीं होगा। क्यों ना मैथ रीजनिंग को 50 के जगह 45 ही बनाए और इधर भी 30 कर ले 50 में, तो 45 30 75 रिजल्ट हो गया। तो चीजों को समझिए, हम ये वीडियो आपके लिए लेकर आए ना, आपको एक नई ऊर्जा का संचार हम देंगे। और ये आधे घंटे की वीडियो, यकीन मानिए जो बच्चा पूरा लास्ट तक देखेगा ना, आठवीं नौवीं दसवीं गलती या पूरा लास्ट तक जो देखेगा, वो कहेगा कि नहीं सर ने बहुत अच्छा एडवाइस दिया है और सर की बातों से हम सहमत हैं और हम ये दस टॉपिक जरूर सुधार करेंगे। तो ये तीन गलतियां क्लियर हो गई। चलिए हम चलते हैं चौथी गलती जो आप हमेशा करते हैं, कह रहे नए पैटर्न पर आधारित प्रश्नों का कम देखना। चौथी गलती, जैसे मान लीजिए कि भाई अब मान लीजिए कि कोई भी एग्जाम देख लो, जैसे मान लीजिए कोई भी, जैसे अभी आ, अभी आया था एसएससी सीजीएल, ठीक है, कुछ भी ले लो, मैं मैं ठीक है, एसएससी का एग्जाम, कोई भी एग्जाम ले लो। अब आपको पता है कि एक तो एमटीएस का कैटेगरी, आई मीन सिलेबस थोड़ा सा चेंज हो गया, प्लस सिलेबस नहीं भी चेंज होता है ना, तो बच्चे क्या करते हैं कि जो पढ़ रहे हैं मैथ रीजनिंग जीके जीएस पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं, आप नए पैटर्न पर आधारित जनरल अवेयरनेस वगैरह देखो, करंट अफेयर्स देखो, साथ ही साथ आप ये देखो पिछले एक साल दो साल का क्वेश्चन पेपर निकाल के कि सर सबसे ज्यादा प्रश्न किस चैप्टर से आ रहा है, रेशियो से आ रहा है, परसेंटेज से आ रहा है, ट्रिगोनोमेट्री से आ रहा है, मेंसुरेशन से आ रहा है, हाँ जीएस में पॉलिटी से पूछ रहा है, हिस्ट्री से पूछ रहा है, इकोनॉमिक्स से पूछ रहा है, हिस्ट्री की थोड़ी सी वैल्यू कमी है यहाँ पर। तो चीजों को समझिए। लोग क्या करते पुराने सिलेबस के हिसाब से जो मैथ रीजनिंग का सिलेबस है पढ़ रहे, जो जीके जीएस का सिलेबस है पढ़ रहे, हो सके वहां से क्वेश्चन पूछे ही ना। तो चौथी गलती कि नए पैटर्न पर आधारित प्रश्नों को कम देखना, मतलब जो पूरा पुराना रटा रटाया पढ़ा पढ़ाया उसी को रट रहे, रगड़ रहे, कर रहे, तो क्या वैसे में आपको सफलता मिलेगी ना? असंभव है मिलना। तो वैसे कंडीशन में कि नए पैटर्न पर आधारित प्रश्नों को कम देखना, ये सबसे बड़ी मूर्खता है, सबसे बड़ी गलती है और ये चौथी गलती है जिसको सुधारना है। प्रॉमिस करिए नीचे कमेंट करके कि हम सर प्रॉमिस करते हैं कि जितने भी जितने भी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग जितने भी क्वेश्चन आए हुए रहेंगे, ठीक है, ऐसे निकाल लो कि एसएससी एमटीएस में पूछे गए पांच साल के क्वेश्चन, रेलवे एनटीपीसी में पूछे गए दस साल के क्वेश्चन, दो साल के क्वेश्चन, तीन साल के क्वेश्चन, तो आपको एक अनुमान लगेगा कि अच्छा रेशियो से इस बार कम पूछ रहा है, इस बार प्रॉफिट एंड लॉस से ज्यादा पूछ रहा है, तो हम प्रॉफिट एंड लॉस को ज्यादा पढ़ेंगे। ध्यान से समझना। प्लस कंप्लीट सिलेबस नहीं होगा, अगर एक भी चैप्टर छूटा रहेगा तो रिजल्ट की कामना ना करे, घर पे बैठ के आराम से जो है इंडियन प्रीमियर लीग देखो आप लोग जाके, समझ रहे हैं। तो चीजों को समझिए कि चौथी गलती कि नए पैटर्न पर आधारित प्रश्नों को कम देखना, ये आपको देखना पड़ेगा। आप निकाल कर देखो तीन चार साल में कौन सा चैप्टर सबसे ज्यादा पूछ रहा है, पॉलिटी पूछ रहा है, हिस्ट्री पूछ रहा है, ज्योग्राफी पूछ रहा है, इकोनॉमिक्स पूछ रहा है, करंट अफेयर्स वगैरह किस टाइप के करंट अफेयर्स पूछ रहे हैं, स्पोर्ट्स से पूछा जा रहा है, संगीत से पूछा जा रहा है, राजनीति से पूछा जा रहा है। चीजों को समझिए।
विश्व से पूछा जा रहा है, देश से पूछा जा रहा है। हालांकि करंट पर तो ज़्यादा अनुमान नहीं लगा पाओगे, लेकिन बाकी जो चीज़ें हमने आपको बताया वो आपके हित के लिए रहेगा और बहुत ही कामगार रहेगा। ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी जिम्मेदारी है। और DREAM COMPETITIVE CLASSES जिसमें लगभग छह लाख बच्चे जुड़ चुके हैं, आपको welcome करता है कि आप आइए DREAM CLASSES के साथ, DREAM COMPETITIVE CLASSES के साथ जुड़िए और लाइव पढ़िए, राहुल सर के साथ आनंद उठाइए। हमारी टीम यहाँ पर मौजूद है जो आपको फ्री में मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस की संपूर्ण तैयारी करवाएगी। बाकी हमारा एप्लीकेशन पे भी आप पढ़ाई कर सकते हो, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। पांचवी गलती, पढ़ाई को छोड़ छोड़ कर पढ़ना। ठीक है, होता क्या है कि वैकेंसी आई, फॉर्म डाले, छह महीना दम भर पढ़े हम लोग। वैकेंसी आई, फॉर्म डाला, हमने छह महीना रगड़ दिया सर, खूब पढ़े खूब पढ़े खूब पढ़े, रिजल्ट रुक गया, सारा जो है टॉपिक रख दिए साइड में, सारी किताबें, सब कुछ, बैग, नोट सारा बंद करके रख दिए, तो पढ़ेंगे बाद में, हटाओ अभी तो वैकेंसी भी खत्म हो गया, रिजल्ट भी नहीं। फिर अगले साल वैकेंसी आई, फिर तीन चार महीना पहले जो है फिर निकाले सारा नोट्स, लाओ पढ़ते हैं। जब सांस रोज लेते हो, खाना रोज खाते हो, सोते रोज हो, हाँ, इंटरटेनमेंट रोज है, तो फिर शिक्षा क्यों नहीं रोजाना। याद रखिएगा कि थोड़ा थोड़ा ही भोजन करें। देखते हैं जब आपको, जब आप किसी बीमारी से ग्रसित रहते हैं या जब, जब आप अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं, तो ट्रीटमेंट के बाद जब आपको डिस्चार्ज किया जाता है तो डॉक्टर कहता है बेटा थोड़ा थोड़ा खाना। जैसे तीन रोटी का आपका डोज है तो कहता है कि एक रोटी अभी खाना, फिर आधे घंटे बाद फिर, क्योंकि आपके बॉडी में वो लगना भी तो चाहिए। तो वही चीज है कि जब हर चीज रोजाना है तो शिक्षा क्यों छोड़ छोड़ कर। तो वही है कि पढ़ाई को छोड़ छोड़ कर पढ़ना, ये सबसे बड़ी गलती है। इसको हम कहेंगे सर जी, इसको कहेंगे बिग मिस्टेक। ठीक है, इसको क्या कहेंगे, बिग मिस्टेक कहेंगे। और ये सुधारना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर इस गलती को आप नहीं सुधार, जैसे मान लो कि भाई सर वैकेंसी है, कभी वो हाल आपने सुना है कि सर बरसात आएगा तब छाता खरीदने जाओगे, पहले तो भीग कर जाओगे छाता खरीदने, पहुंच भी गए दुकान पर तो देख ही रहा है कि अच्छा मौसम सीजन जो है वो बारिश का है, तो जो छाता दो सौ में मिलना चाहिए वो ढाई सौ में बेचेगा। तो दो गलती, ठीक है, डबल डबल गलती हुई। पहला तो हम भीग के गए छाता खरीदने, दूसरा खरीदे भी तो महंगा मिला हमको, तीसरी एक और गलती कि भाई हो सके क्वालिटी नॉर्मल दे, क्योंकि बरसात का दिन है, लेना तो है ही है, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। तो सिंपल याद रखिएगा, ये ऐसी चीजों को, पढ़ाई को छोड़ छोड़ कर पढ़ना, ये बच्चों के अंदर की सबसे बड़ी गलती है और इसको सुधारना जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आप एक बहुत बड़े पद पर अपने आप को रखें, माँ-बाप, गांव, परिवार, ठीक है, कस्बे का नाम रोशन करे, जिले का नाम रोशन करे, तो जब हर चीज रोजाना होगा तो शिक्षा रोजाना क्यों नहीं। तो पढ़ाई को छोड़ छोड़ कर पढ़ना ये सबसे बड़ी मूर्खता है और ये पांचवी गलती। हमने आपको कहा आठवीं, नौवीं, दसवीं आपके हित के लिए रहेगा। दस गलती हमने आपके लिए लेकर आए हैं, यकीन मानिए वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा शानदार रहेगा। चलिए चलते हैं हम लोग छठी गलती, रोजाना सेट प्रैक्टिस नहीं करना। जब आपको लग रहा है कि सर हम उस काबिल हो चुके हैं कि हमें अब एक नौकरी लेनी ही पड़ेगी और अब हमारा SELECTION हो जाएगा, तो आप एग्जामिनेशन सेंटर जाने से पहले दो महीने पहले, डेढ़ महीने पहले सेट प्रैक्टिस लगाइए। सेट प्रैक्टिस और साथ ही साथ एक और चीज़ हम यहाँ इंक्लूड करेंगे और वो हम कहेंगे सर जी डेली क्विज। हालांकि हो सकता है वो आगे इंक्लूड हो या नहीं हो, पता नहीं, ध्यान नहीं है मेरे, लेकिन इतना याद रखिएगा डेली क्विज। रोजाना सेट प्रैक्टिस नहीं करना, लाइब्रेरी ज्वाइन नहीं करना, डेली क्विज नहीं करना, ये सबसे बड़ी मूर्खता है एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनर के लिए। जो बच्चा सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा है या कर रही है उसको सेट प्रैक्टिस लगाना, इससे लगाने से क्या होता है, पहले तो प्रश्न सर रिवाइज होगा, जो चीज हमारा पढ़ा हुआ है वो माइंड के अंदर था लेकिन वो वॉश हो गया एकदम क्लियर, बार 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 चीजें बार बार आने से, चीजें बार बार आने से आपके अंदर की, आपके अंदर के कॉन्फिडेंस लेवल को वो बढ़ाता है। तो छठी सबसे बड़ी गलती कि रोजाना सेट प्रैक्टिस नहीं करना, रोजाना सेट प्रैक्टिस नहीं लगाना सबसे बड़ी गलती। और साथ ही साथ जब सेट प्रैक्टिस लगाने जाओ तो डेली क्विज भी कर लेना। और इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि सर जी एक लाइब्रेरी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप अपने आप को दीजिए। अब तो भाई डिजिटल लाइब्रेरी बन रहा है हर शहर में, एसी है, वाईफाई है, हर तरह की सुविधा आपको वहां पर दी जाती है। छः घंटे, आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे आप वहां व्यता-, व्यतीत कर सकते हो। तो छठी गलती, रोजाना सेट प्रैक्टिस नहीं करना, डेली क्विज नहीं करना, ये एक कमजोर और समझिए मतलब ये सबसे बड़ी गलती हम मानेंगे, छठी गलती। चलिए आइए सातवीं गलती, कहा गया है सीरियस होकर नहीं पढ़ना। दो पढ़ेंगे ना, होगा ना, चलो इस बार वैकेंसी में नहीं हुआ तो अगला बार भरेंगे। क्योंकि देखिए इंटर में क्या होता है, बोर्ड एग्जाम में क्या होता है कि पता रहता है कि सर जी फरवरी में पेपर है तो पढ़ना होता है, नहीं भी पढ़ोगे तो माँ पता है कि माँ बाप कूटेगा फिर बाद में उनको। यहाँ क्या है कि अच्छा कोई बात नहीं, 2023 वाला नहीं हुआ तो 24 वाला फॉर्म आएगा ना, उसमें डाल दें। 24 आया, अरे कोई बात नहीं 25 में डालेंगे, 25 में हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि समय व्यतीत होने के बाद आपकी शिक्षा अच्छी होगी तो ये आपके मन का भ्रम है। जितना समय आप अपने जीवन को व्यतीत करोगे आपकी शिक्षा उतनी डल होती जाएगी, उतनी सुस्त होती जाएगी। और सीरियस होकर नहीं पढ़ना ये एक बहुत बड़ी गलती माना जाता है। अगर आप इसको सुधारिए, सीरियस होकर पढ़िए, करिए तो एकदम कॉन्फिडेंस लेवल के साथ कि सर तोड़ेंगे नहीं तो छोड़ेंगे नहीं। अगर Manjhi the mountain man serious होकर अपने जीवन में पहाड़ को नहीं तोड़ता तो आज उनके ऊपर एक मूवी, एक बायोपिक नहीं बनती, ये आपको भी पता है। तो बनिए तो मांझी मांझी द माउंटेन मैन बनिए, नहीं तो बकलोल जैसा साइड में बैठे रहिए, पान का गुंगटी खोलकर खाइए पीजिए और जीवन व्यतीत करिए। नहीं।
ठीक है ना। एक शायर ने कहा है, कवि ने कहा है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। और थक कर ना बैठ है मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ है मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो ये सातवीं गलती कि भाई सीरियस होकर नहीं पढ़ना, ये जीवन की सबसे बड़ी भूल, सबसे बड़ी गलती हम मानेंगे और सबसे पहले तो इसको सुधारना होगा। जीवन में कुछ करने के लिए लड़ना पड़ता है, ठीक है। और इसीलिए हरिवंश राय बच्चन साहब ने कहा कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। चलिए आठवीं गलती, छोटा छोटा लक्ष्य बनाकर पढ़ना। ये कुछ बच्चे होते हैं ना, मतलब जैसे मान लीजिए छोटा छोटा लक्ष्य का मतलब क्या हुआ, चैप्टर वाइज। जैसे आपको लग रहा है कि मैथ में सर हमारा रेशियो हो गया कंप्लीट, तो आप उसके ऊपर बहुत सारा सेट प्रैक्टिस मारे सिर्फ रेशियो के ऊपर। जैसे मान लीजिए कि आप कह रहे हैं सर हमारी, हमारा जो इंडियन पॉलिटी है वो बहुत अच्छा हो गया, वर्ल्ड ज्योग्राफी सर हमारा बहुत अच्छा हो गया, सर इकोनॉमिक्स में हमने पंचवर्षीय योजना को पूरा कवर कर लिया, तो आप उसके ऊपर सेट प्रैक्टिस मारे, छोटा छोटा गोल बनाए, छोटे छोटे बंडल में छोटा छोटा लक्ष्य बनाए और उसको रिवाइज करें कि हम कहाँ, ठीक है। जब उसमें आपने हरिवंश राय बच्चन वाले में सुना होगा कि नन्ही चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है, चढ़ती दीवारों पे सौ बार फिसलती है, मन का विश्वास रंगों में साहस बढ़ता है, गिरकर चढ़ना चढ़कर गिरना ना आखरता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। देखो, सोचो, समझो और विचार करो। इस तरह के मोटिवेशनल वीडियो के साथ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हम आपके लिए दे रहे हैं कि भाई छोटा-छोटा लक्ष्य बनाकर पढ़ना। छोटा-छोटा लक्ष्य बनाकर पढ़ना मतलब चैप्टर वाइज, ठीक है, चैप्टर वाइज आप चीजों को, चैप्टर वाइज आप चीजों को रिवीजन करें। ये रिवीजन करोगे तो आगे बढ़ोगे, और जब तक रिवीजन नहीं करोगे, ठीक है, तब तक कोई उपाय नहीं है। तो ये आठवीं गलती है। देखिए मैंने बोला था ना, आठवीं, नौवीं, दसवीं जो है आपके भविष्य के, उज्जवल भविष्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटा छोटा जब आप कह रहे हैं कि सर हमारा परसेंटेज बहुत अच्छा हो गया, तो एक बार परसेंटेज के ऊपर दो चार को टेस्ट दे दीजिए, जिसके भी जो जो टीचर आपको अच्छे अच्छे लगते हैं सबका क्वेश्चन पेपर बना लीजिए, फिर छोटे, फिर वहां पर डाउट क्लियर करिए, सारी चीजें ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो ये आठवीं गलती। आइए अब हम डिस्कस करते हैं नौवीं गलती, प्रतिदिन आपको छह घंटे लाइब्रेरी में ना देना।
हमने पहले ही बोला था कि आपको लाइब्रेरी ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। कहाँ ज्वाइन कर करना, कर लेना चाहिए? लाइब्रेरी, ठीक है। देखिए लाइब्रेरी में क्या होता है ना कि अब यहाँ पर हर तरह की सुविधाएं मिल गई है। पहले तो आपको वाईफाई की सुविधा मिलने लगी है। अब जो लाइब्रेरी है वो नॉर्मल नहीं रह गया, पहले जैसा नहीं रह गया। अब तो आपको हर शहर में डिजिटल लाइब्रेरी मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर वाटर की व्यवस्था की जाएगी, वाईफाई की व्यवस्था की जाती है, एसी चलो है नहीं है बात की बात है, और एक माहौल बनेगा। हम चाहेंगे कि आपकी सबसे बड़ी गलती यह है कि आप अपने पढ़ाई में लाइब्रेरी को इग्नोर नहीं करते। प्रतिदिन आपको छः घंटे लाइब्रेरी को दे, ना देना ये सबसे बड़ी गलती, मतलब देना चाहिए लाइब्रेरी में, मतलब आपको लाइब्रेरी में जाना ना देना ये बड़ी गलती है, यानी आपको देना चाहिए, लाइब्रेरी में पढ़ना चाहिए। तो ये नौवीं गलती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लाइब्रेरी ज्वाइन करिए, लाइब्रेरी ज्वाइन करने के बाद आप ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं और हर एक टॉपिक को कवर कर सकते हैं जो आपका पढ़ा हुआ है। चलिए सबसे अंतिम गलती और बहुत ही इंपॉर्टेंट गलती, हर टॉपिक का रिवीजन होना अनिवार्य। देखिए अभी अभी हम इसी के ऊपर डिपेंड कर रहे थे, सॉरी डिस्कस कर रहे थे कि अगर आपको लगता है कि आपने पूरा पढ़ लिया है तो आप जो है वो टॉपिक वाइज रिवीजन करिए, ठीक है, टॉपिक वाइज रिवीजन करिए और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये हमारा Helpline नंबर है, आप बिल्कुल हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं किसी भी तरह की परेशानी हो, ठीक है। और आप हमसे मैथ रीजनिंग की एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं हमारे इसी चैनल के माध्यम से। तो हर टॉपिक का रिवीजन होना अनिवार्य है और टॉपिक वाइज रिवीजन करेंगे ना, और topic wise revision plus test जरूर दीजिएगा हर टॉपिक के ऊपर, ताकि आपको ये पता चले कि आप कितने पानी में हो, आप अपने लक्ष्य की ओर कितना आगे बढ़े हो। उम्मीद है कि ये मोटिवेशनल वीडियो आपको बहुत मोटिवेट करा होगा। लाइक शेयर जरूर करेंगे आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियो आप हम आपके लिए निरंतर बनाते रहें। बाकी हमारी लाइव क्लास रात में नौ बजे चलती है, आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़िए और हमारी टीम आपको एक बेहतर कॉन्सेप्ट देगी DREAM COMPETITIVE CLASSES के थ्रू। ओके, बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और शानदार टॉपिक के साथ।